टेस्टिंग के दौरान दुबारा दिखाई दी रोल्स रोयल्स की पहली SUV जाने कितनी लगजरी है कार कमपनी जल्द ही बिलकुल नई और पहली SUV दुनिया के सामने पेश करने वाली है खास बातें कुलनन को बिलकुल नई एल्यूमीनियम स्पेस फ्रेम प्लेटफॉर्म पर बनाया गया है कमपनी ने इस कार में और भी उननट 6.75 लीटर का वी बारह इंजिन लगाया है के रोल्स रॉइस को लिनन नए लेट हेडल एम्स और लेट एले लेम्स के साथ आएगी लगजरी और महेंगी कार बनाने वाली कमपनी रोल्स रॉइस की नई SUV को लिनन दुबारा टेस्टिंग के दौरान कैमरे में टैद हो गई है ब्रिटे की लगजरी कार में का कमपनी की एह पहली और टेरेन कार है जिसकी टेस्टिंग ज़ेरमनी में की गई इस बार को लिनन कम के मुफलेग स्टीकर और ज्यादा प्रोड़क्शन पार्ट्स में दिखाई दी है हाना कि कार का ज्यादा तेर हिस्सा स्टीके से ढगा हुआ था ऐसे में इन फोटोज में हम कार के प्रोड़क्शन मॉडल हेडलाइस और टेलाइस के साथ देख सकते हैं हम इस कार को भले ही रोल्ज रोयस को लेनन एस्यूवी कहकर बुलाएं लेकिन ने से औल्टेरेन हाई साइड़ वीकल का नाम दिया है कमपनी इस बिलकुल नई एस्यूवी को अगले साल किसी भी वक्त लॉंच कर सकती है यह कार टेस्टिंग के दोरान कैमरे में कैद हो गई है ताजा स्पाय मेज को देखकर हम कह सकते हैं कि रोल्ज रोयस की आने वाली एस्यूवी को लिनन की चट औरे पिला के साथ शांदार ख्रोम ग्रिल लगाई गई है बाकी फीचर्स के साथ ही कमपिनी ने इस कार में पतले आकार के हइंड़ लेमस दिये हैं जो LED हेडल लेमस और LED डेटा-इम रानन गलाईज के साथ हाते हैं इसके साथ ही कार में आकरशक सेंट्रल एर डेम और बड़े आकार के air index दिये हैं फटो में दिख रहे हैं अलोई वील्स कार के प्रोडाक्शन मॉडल के साथ भी दिये जा सकते हैं लेकिन इसके बीच में Rolls-Royce के लोगो को भी कमपनी ने ढख रखा है इस कार के led टेले लंप और rear bumper भी प्रोडाक्शन मॉडल वाले ही हो सकते हैं ये भी पढ़़ें इंटीरियर की बात करें तो रोल्स रॉइस ने इस SUV में प्रोटोटाइपी जैसी स्टियरिंग के साथ इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर भी समान ही रखा है इसके अलावा कार के इंटीरियर में इस्तेमाल की गई डिजाइन बिलकुल नई है कमपनी ने ओल्टेरिन हाइ स्पीड वीकल में ज्यादा ग्राउंड क्लियरेंस और और वील ड्राइफ फीचर दिया है रोल्स रॉइस ने कुलन में 6.75 लीटर का वी बारह इंजिन दिया है जो इस कार को बेहत दमदार बनाता है